नमस्का व्योस मैं हूँ अमीर्श तेवकन और आप देख रहे हैं समय आरपार क्या वोट के लिए पंजाब और उत्तर प्रदेश में पटवारे का शरमनाग खेल चल रहा है प्रियंका वाडरा गांधी या फिर नी कहें खुद को यूपी की बेटी बताती है लेकिन पंजाब के सीम चरणजी चिंग चन्नी जब ये कहते है कि यूपी बिहार के भाईये यानि भाईया जो पंजाब में आकर राज करना चाहते हैं उन्हें हम घुसने नहीं देंगे तब वो कुछ नहीं कहते है उत्तर प्रदेश के लोगों का अपमान होता है प्रियंका बिहार का खेल केला जा रहा है उद्धर भारत्य जंता पार्टी ने इस मुद्धे पर कॉंग्रेस की खिलाफ मोर्चा खोल दिया है बीजेपी कह रही है कि किस मूझ से अब प्रियंका गांधी आकर उत्तर प्रदेश में वोट मांगेंगी अन्रॉक ठाकुर ने ये ट्वी कॉंग्रेस को इस अपमान का करारा जवाब देगी वक्ताने पर लेकिन सवाल है कि वोट के लिए राज्यों का बटवारा करना क्या जायज है क्योंकि कुछ दिरों पहले सदन में भी राहुल गांधी ने खड़े होकर यही बात कही थी कि भारत जो है वो एक देश नहीं है बलकि स्टेट्स का समय है राज्यों का समय हो है तो मतलब क्या है आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस वोट के लिए यूपी और बिहार का अपमान परिंका अगांधी उत्तर प्रदेश ने गांधी नहरू परिवार को चार-चार पीडियों तक किसी ना किसी पद पर शीष पद तक पहुंचाने का काम किया लेकिन मौका देखते ही गांधी परिवार के सदस्य उत्तर प्रदेश को अपमानित करने से पीछे नहीं हटते हैं ऐसा अपमान किया है इसका जवाब यूपी की जनता लेगी बिहार की जनता कांग्रेस को देगी आज उन्होंने कांग्रेस के पलीते में आखरी किल ठोब दी है अब उत्तर प्रदेश में किस मूँ से वोट मांगेंगी इससे पहले राहूल गांधी भी केरल में खड़े होकर उत्तर भारतियों की समझ पर सवाल उठा चुके हैं आज पर फिष्ट यह अ यह आज बढ़ आख्गान उन्हार कांगी और अब विश्टेशन का वक्त है वोट के लिए बटवारा पॉलिटिक्स का विश्टेशन सुनिए चांजीक सिंग चन्नी 15 फर्वरी 2022 को कहते है यूपी बिहार के भाईया जो पंजाब में आकर राज करना चाहते हैं इने घुसने नहीं दूगा यानि क्लियर कट उत्तरप्रदेश और बिहार के लोगों का अपमान राहूल गांदीज फर्वरी 2021 उत्तरभारत में मुझे अलग कि राजनीती की आदत हो गई थी के लोग मुद्व में रुची रखते हैं सिर्फ सतही नहीं बलकि मुद्व की गह जो से कर दी गई है और यह ममता बेरण जी अखिलेश जी को समर्थन भी दे रही है बड़ा सवाल यह है फूट डालकर राज करने का खेल चल रहा है क्या यह बड़ा सवाल मैं आज आरपार में उठाता हूं मेरे साथ बात करने के लिए इस समय जुड़ रहे हैं सुधान श बहुत सीधा है पंजाब में आपको वोट चाहिए तो उत्तरप्रदेश और बिहार के लोगों को गाली निकालेंगे क्या ताली बजाएंगे उनकी गाली पर मुझे कैंड़ी एक मिनट अनिंटरप्टिड दे दीजेगा पहली बात तो किसने उत्तरप्रदेश के या बिहार के लोगों को गाली निकाली और दूसरी बात बीजेपी ने वोई किया है what it does best blow things out of proportion mislead किया गया है और misrepresent किया गया है कहीं भी ऐसा नहीं कहा गया कि बिहार के लोग बुरे हैं सर्फ ये कहा था कि पंजाब का CM एक पंजाब का विक्ति होना चाहिए बिकाज हर्याना ने आप बीजेपी की बात कीजे ना बीजेपी ने हर्याना में law pass किया कि 70% reservation सर्फ हर्यान भी इसको मिलेगी यूपी और बिहार के लोगों ने सफर किया दूसरा जम्मू कश्मीर में से exodus हुआ यूपी और बिहार के लोगों का जब teachers, pharmacists और carpenters को मारा जा रहा था बीजेपी ने accommodate नी किया और तीसरा जब COVID की peak थी तब यूपी और बिहार के लोगों को जाना पड़ा बिकॉज ना उनकी प्लेट पे खाना था ना से पे छती ना काम करने के लिए जॉब था तब Congress Party ने उनकी मदद की और जा तक चन्नी साहब का सवाल है चन्नी साहब हर एक व्यक्ती की, हर एक समुधाय की व्यक्ती की, हर एक स्टेट की व्यक्ती की अरश्पीत, आपने एक मिनट मांगा था, मैंने आपको इत्मिनान से एक मिनट 15 सेकंड, 10 सेकंड दिया आपने एपनी बात को रखा, लेकिन ये प्रेस कॉन्फरेंस तो है नहीं, ये कोई पोलिटिकल रैली तो है नहीं कि आप अपनी बात को रखेंगे और सवाल नहीं सुनेंगी, देखिए जो सब कुछ है वो कैमरे पे कैद हुआ है, अगर आप चाहे तो मैं आपको दुबारा सुना सकता हूँ, इससे अमबैरिस्मेंट, hear me out अरश्पीत, hear me out, मैं आपको कोई बात कह रहा हूँ, अगर आप चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं, वो चन्नी की बाइट आपको, सीम चन्नी की बाइट दुबारा सुनाओं, तो वो अमबैरिस्मेंट आपके लिए होगी, आपकी पार्टी के लिए होगी, my state question is this अरश्पीत, क्या आपको लगता है, हो सकता है आपके लिए अमबैरिस्मे के नेता ने का गया, फ्लैंका गांधी वार्णा ताली बजा रही थी, कि यूपी और बिहार, यूपी और बिहार के भहिया जो पंजाब में आकर राज करना चाहते हैं, हम उन्हें घुसने नहीं देंगे, वो ताली किस बाद के लिए बजाई जा रही थी, देश सवाल जब आप दीजा श्प्रीट इस बात का यूपी और बिहार के लोगों को और स्टेक पुली भईया कहा जाता है, आप वीजेश बात को टार्गेट श्रीट है, व्यूपी और बिहार को बड़ा कर रहा हूं यह नहीं कहा गया, आप बोलेंगे, मैं बोलू, क्या कहा गया, बताइए, बताइए, तीस से किन्द देता आपको क्या कहा गया? क्या बोला चरंजीच सिंग चन्नी ने? बिलकुल बोलिये? क्या बोला चरंजीच सिंग चन्नी ने? आप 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 वीडियो प्ले कर लीजिए. उनने आप वीडियो प्ले करके दर्शकों को दिखा दीजिए. जो बीजेपी कर रही है, मिस लीड औ प्लेट को रोक रहा हूं तो आप ट्वीट करके मुझे जानकारी दीजेगा और मैं इस वीडियो को तुबारा प्ले कर रहा हूं क्या कहा गया चरंजी सिंग चन्नी ने को कि संजीव जाबी है सुधान्चु तिर्वेदी भी है एक आम आदनी पार्टी से है एक भारती जंता पार्टी से है लेट्स एर आउट वाट चनब जीज सिंग चन्नी सीम अफ पंजाब सेड ओ बैई पंजाबिया दिरो है प्रिंका गांदी यह जो यूपी और बिहार के भाईये आते हैं और दिल्ली के भी भाईया आते हैं उन्हें घुसने नहीं देंगे अब बताईए गुसने शब्द नहीं का साब गुसने शब्द का प्रियोग नहीं हुआ है साब प्लीज बिद्कुल ताग याए दुबारा प्ले करिए इन्हें दुबारा सुनाइए कॉंग्रेस पार्टी अपनी पॉलिटिकल उम्बरीसमेंट चा रही है आप भूल रहे है उत्रप्रदेश के अंदर भीचुराव है आप भूल रहे है उत्रपरदेश का अंदर भीचुराव है भुसने नहीं देंगे शब्ड बोला गया यूपी बिहार और दिल्ली के भाईयों को पंजाब मे आकर राज करना चाते हैं प्ले करिए वायट को दोवारा चाते हैं आप लोग व्लाइट को प्ले किरेंगे यह जो यूपी और बिहार के भाईया आते हैं उन्हें गुसने नहीं देंगे आपने फिर सुना दी साहब यह तो आप खुद को एंबरस कर रहे हैं माराज यह शब्द का प्रियूपी विहार को क्या करने को कह रहे हैं क्लियर कट बोल रहे हैं मतलब आप पंजाबियों को पाकिसानी खालिस्ट किसकी होगी जो किसानों को पीचे पी ने टेर्रिस्ट का है खालिस्तानी का है साब उस स्टेट्मेंट को उठाईए और कंड़ाइए तो पता लगेगा कि आप एक्वालिटी के लिए सचाही के लिए खड़े होते हैं सब्सक्राइए तो फित्रत है कि राज्यों को आपस में लड़ा कर अपना राज्याति कुल्लू सिधा करो यह ठरक्ता हो यह राहूल गांदी ने कहा था केरल में जाकर कि उस्तर भारत के लोग सतही होते हैं गहराई यहां समझ में याद करिए शीला दिख सब्सक्राइए तो चारो खड़ताओं को चोड़के देख लिए उसके बाद इस सब्सक्राइए और अश्पीची एक और बात का जवाब दे लिए जब हम लोगों ने कहा था कि प्रियंका गांदी उस्तर प्रदेश में कि चालीज पुर्ष्य तीट देंगी तो हम दो पंजाब में तो देख दिखाओ तो क्या जवाब देते थे आप लोगों यूपी के बारे में बात करो अब यह पंजाब में क्या बात करने नहीं नहीं पर इसका जवाब दीजिए दूसरा जब प्रभान मंतिगी स्वरक्षा को विश्य आता है तो चन्दी जो है प्रियंक गांधी की सस्वाल मुरादाबाद में है कि मुरादाबाद पंजाब में कब से आ गया यह थोड़ा समझने की बात नहीं है और जिस प्रकार से छेत्र और वर्य की बात लेकर कहा जाना आप पलाने एक हो जाओ दूसरे को आने नहीं देंगे वैसे यसे ममता बनर्जी ने कह था उत्तर प्रदेश बालों के लिए प्रयोग करते हुए कि यह लोग आ रहे हैं इनको हम घुसने नहीं देंगे गुंडे इसे शब्द का प्रयोग किया था आज समाजवादी पार्टी उनके साथ एंका गांधी जी इनके साथ बहुत साफ हो रहा है कि इनकी सितिशा और उस स्यारा दुखाद यह यह लुट नहीं रूब परिवार उस्तर प्रदेश का था ना कश्वीर का था जिस उसतर प्रदेश ने आपको इतना मान संभान दिया इतना उच्छा इस्था बिया और उसके परती आप इसस्तरकार की बात हो रहे हुए उसमेश्वर स्वेक्श क अर्श दीप इस पर आप अर्श प्रीत बाफ करिए इस पर आप क्या कहेंगे देखे पहली बात तो इनको समझना पड़ेगा कि स्टेटमेंट ये है कि वो यूपी की बेटी और पंजाब की बहू ये स्टेटमेंट है और दूसरी बात बीजेपी ने किसानों को टेरिस्ट कहा इनों ने पंजाबियों को टेरिस्ट और खालिस्तानी कहा इनके स्पोक्स परसन्स ने कहा और सिधान शुत्रिवेदी साब को इस चीज़ की माफी मागनी चाहिए और हमें condemn करने से पहले अपने गर्मान में तो जांके देखने साब इंशोर करती हमाओं से कह दीजे कि हमने बड़े तुफानों का ना जाना देखा है आप आईने में अपनी शकल देखिए उसके बाद चन्नी साब की बात कीजे साब तो चन्नी सहाब ने जो कहा Congress उस पे stand करती है तो चन्नी सहाब ने आप statement बोली ए बूली बिल्कुल को जो भी जो भी चांजीत आप आप कह रहें ना उन्होंने सही का मैं पूसोड चणी अप ने जो कहा कॉंग्डर सब्सक्राइब करती है You say it? बिल्कुल मैं तो ये भी कहता हूँ कि BJP भी स्फष्ट कर दे जो इनों ने बिल्कुल नहीं आगे चन्नी साब ने सही कहा ना चन्नी साब ने सही कहा चन्नी साब ने यूपी और प्यार के लोगों के पारे में जो कहा कॉंगरेस परवक्ता मान रहें की सही का नहीं कह रहे हैं और बार बार बोलेंगे आप यह चीज़ एक सकी अर्शप्रीथ अर्श्प्रीथ ऐसे ऐसे चर्चा नहीं हो पाएगी आप कहरें कि जो चरंजीत सिंह चन्नी ने बोला कॉंगरेस पार्टी उस पे 连ेस्टेन करती है और आगे वक्त आएगा तो यही बात बोली जाएगी यही सही BAT है तुवारा बोनी जाएगी कि आपको कहरा हूं कि बीजेपी मिस लीड़ ऊंसी जाए कि तो कहानी नहीं सब्सक्राइब कर रही है वे यह Hawk बाद को खतम कर दीजे ना आप बोल दीजे जो बाद चरंजी सिंग चन्झ ने बोली कि पूछा रहा हूं आगे उसको रिपीट करेंगी सब बीजेपी को पूछता हूं कि पंजाब को टेरेरिस्ट कहना पंजाबियों को खालिस्तानी कहना के ठीक है यह गरत नहीं है और मेजर जनरल येश्मोर जो रिटायड है उनका बयान है कि हरे एक जवाद बर्दी कहना हुआ कितना सब्सक्राइब को बीजेपी को जवाब देना चाहिए यह विल्कुल नया यूग है जिसके अंदर काम कोई कर रहा है लेकिन जवाब भार्चेंता पार्टी को देना पड़ेगा कॉंग्रेस पार्टी के नेता ने सीम ने बयान दिया प्रियंका गांधी ताली बजा ले लेकिन जवाब सुदान चुत्रवेदी आपको देना पड़ेगा सब्सक्राइब जो कुछ आज इस सिती है जो गति और दुर्गति है कॉंग्रेस की इस परिक्षिती में उसके ओपर पहले मैं एक संक्टी कहके तब बात शुरू करूंगा रहीं दाजी का दोहा है कि बिग सबसे पहले खालिस्तानी किस ने कहा रनवीच सिंग बिट्टू जो की कॉंग्रेस पार्टी के सांसर है उन्होंने कहा दूसरी बात जिस आंदोलन में नारा लगा था कि इंद्रा गांधी को ठोक दिया था कोट अनकोट यह चब उसके बाद उसका तमर्फन करना कॉंग्रेस की निग्दशिता तीसरी बात इन्होंने बार बात दली सियम दली सियम की बात करते हैं मैं पूछना चाहता हूं अस्ती जी से घुरू नानक में क्या था अबवन अर्णा नूर उपाया कुद्रत के सब ब करना आया था यह सियासत तो बढ़ा दिया गुरू नानक के विचार का पान गुरू गोविन सिंग्ग के अमरत चकाने का अपमान और डॉक्टर अंबेडकर में जब समिधान बनाया था तो सिक्षों को मैं जवाब नूगा देके अश्मीत आपके मैं जवाब नूगा लेक लगता है यह जो स्टेटमेंट है इसको तोड़ा मरोडा जा रहा है क्या आपको लगता है जो बात बोली गई वो सपस्ट नहीं है संजीव जाजी अगरेंका जी तो खुद यूपी से आती है उनको तो कहना चाहिए था कि मैं यूपी से हूँ ऐसा नहीं कहना चाहिए या बाद में उनको मां भी मांग लेना चाहिए था या अभी जो मैं कांग्रेस की प्रवक्ता को सुन रहा हूँ आपने भी कहा वो सिटमें को पॉप्ता कर रहे हैं वो कह रहे हैं हमारी यहीं सोच है तो इसका मितलब का यह सोच को दरसाता है लेकिन यह पंजाब का सोच नहीं है पंजाब अमन भाईचारे का प्रदेश है पंजाब सब का सागत करता है पंजाब में सब के लिए जगह है वही बिहार यूपी के लोग पंजाब के अगर पर कैपिटा इंकम बढ़ा है तो चाहे कारखाने में हो चाहे आके खेती किशानी हो सब में बाहर के लोगों ने अब यह कहरे हैं कि जो इतर्ब प्रदेश और भिहार के लोगों को आप भुसने नहीं देंगे तो क्या इसका मतलब एक बात तो तक है कि आप पंजाब के पंजाम में इनके लिए उत्ला मुझे नहीं हैं पंजाब के लोग आप इनको पशंद नहीं करते हैं जिस तरह से पंजाब को कांगरेशों ने लूटा है जिस तरह से पंजाब को बरबाद किया है आप लोग बदलाव के लिए वोट करना चाहरा है नया पंजाब बनाने के लिए वोट कर रहा है तो यह चनली साथ एक्टमें ने भी गंबीर सवाल खड़े करे हैं भी पिस्टे दिनों प्रियंका वाडरा मुरादाबाद गई थी तो वो कह रही थी मैं वहां की बहू हूँ आज चन्नी साथ में उनको पंजाब की बहू बना दिया कि पंजाबन है यह क्या आपको लगता नहीं है कि आप यूपी में पंठा आप लोगों के लिए और स्पृत जवाबादा भावना है यह भावना है यह प्यार है और दूसरी बात जो बीजेपी की लोगों को मिलता नहीं है इसमज़ा से इसका मुद्दा बनाने की कुशिश कर रहे हैं आपने केजई जीवाल साब की बात की अच्छा किया आ उनका सपोर्ट ले रहे थे और चाते थे कि पंजाब एक अजाद देश बन जाए और असदा अजाद देश के वो परदान मंतरी बना चाते थे इनके खुद के लीडर कह गे और दूसरा ये भी कहा कि रेफरेंड़म 2020 करवाना चाते है वो ऐसे की फंडिंग इन्वाल्ड हो सकती है तो केजडिवाल साब ने का कोई बात नहीं बनता है तो बनने दो मैं राज करूँगा उस पे तो आम आदमी पार्टी का तो साब ये हाल है अब दूसरी बात बीजेपी वाले अच्छी बड़ी बड़ी बाते तो कर लेते हैं इनको ये तो पूछ लो कि हर्याना में जो यूपी और बियार के लोग हैं आप उनको प्रियोरिटी क्यों नहीं देते उनको रोजगार क्यों नहीं बड़ा ही जाम दिखाया है कुमार्श वास के हावाले से जवाब दनता है ओके संजीब जा जवाब देखिए मुझे लगता है एक बात यहां पे मैं आपको पंजाब की बतादू साब वो चनी साब है पंजाब कॉंग्रेस है जिनों ने यूपी और ब्यार के लोगों को रोसगार दिया उनको से पर अपको गाली भी दे रही है ना कॉंग्रेस पार्टी उदर पर देखिए मुझे लगता है कि कॉंग्रेस से तो हमें देशवक्ति की शर्टीफिकेट नहीं लेनी पड़ेगी अभी को पंजाब के प्रदहान कांग्रेस के प्रदहान कहते हैं इमरान खान मेरे बड़े भाईया हम जाके उनके गले लगते हैं तो आपसे देशवक्ति की शर्टीफिकेट नहीं लेनी पड़ेगी रही बात आपने कमान मित्स्वास की करी तो ठीक है आपने उनकी धर्बतनी को रास्थान लोक्षमायोग का सदर्श्च बनाया है और वो स्टेज के कभी हैं तो कई बार अगर ठीक से राशी मिले तो बात कुछ भी हो सकती है मैं य पहला आया जारा है लेकिन मैं एक बात बता दू कि पंजाब के लोगों ने अब मन मना लिया है कि कौंग्रेश को समूल नस्थ करना है जो एक बराज़ी रोप पहले दिल्ली में दिया था अब बारी पंजाब की है पंजाब के लोग आम आदनी पार्टी की सरकार बने भमं अगर केजरीवाल जी को वहर in you pick के मूड करेंगे थी तो आप ऐने घंगेस्बार सवाल पूचे मैंने और सवाल पूछा है सूजेवला साथ चाहते हैं कि पंजब के तुकडे-तुकडे हो आप चाहते हैं कि पंजब एलग हो जाए तो मिदमनटising ब्रॉणे नगो जो मौड में प्रचमता है। सब्सक्राइब किया आपका कोई रोल था जो हाली में पंजाब में प्लास होएं किया आपका कोई स्थाने करेक्शन था आपकी कोई इन्वार्मेंट पी विकाज आपके खुद के लीडर में एक्स्पोस किया है कि आप खारिस्तारीस मद्दों के साथ बात चीट करें तूंका सबोरिक नहीं अब और जहां तक साहब इन्होंने सिंदू सहाब की बात की सिंदू साब की वजह से करतार पर कौरिडर वखλαक लाकों क्रोडों सिक्वों की मन्मनत पौरी हो सकी और जहां तक मोदी। शाहां की बात है। उनको जनम देंविश करते हैं। उनके गले लगते हैं। ठीक है जवाब जवाबज़ाद रिजवाब। जवाब। जवाब। जवाद शही होते हैं। विजेपी बिहार वालों को नौकरी दी अब इनका लहजा देखे जैसे कोई खैराद बात रहे थे आपको कहना चाहिए था नियुक्त प्रदेश के बिहार के लोगों ने आकर यहां की अर्फ्रवस्ता बिल्कुल लिया गलत कहने आप बिल्कुल गलत कहने थे आप रिमाइन करना है करतारपुर कोरेड़ोर सिद्धू की वज़े से खुला सिद्धू तो एक राज्य सरकार में मंत्री है भारती संविधान के रुसार विदेश का विशेट और राज्य से कोई संबल्दी नहीं रखता है तो यह सिद्धू ने कैसे खुलवा गया यह बता दे मत्ताब वह बाज अब कहता हूं देखिये पंजाब और उसका प्रदेश और बिहार का क्या गहरा आत्मी आत्यात्मिक संबन्द था उसको कैसे लांचित तिया आज ही चन्नी गए थे चन्नी साब वारानसी में संत्र रविदाज की के मंदिर पे मत्था केक ने संत्र रविदाज कहां के थे उ उत्तर प्रदेश और बिहार और उसके बारे में आप इस प्रकार की भाषा बोल रहे हैं एक बार फिर पंजाब की महान परमपरा का अपमान है जिसके हकीकत यह थी कि महाराजा रणजीर सिंग्ने जिनों ने इसना बड़ा इंपायर बनाया था शौन मंदिर पे जिस्ता ब पौटों के लिए कितना घटिया इसतर तक जाकर एक दूसरे को लड़ा कर अपना राजमे सितुनु सीधा करने का प्रयास हो रहा है। कि अधित राज में चुड़े हुए हैं उनका बैरुक करता हूं उधित जी हाला कि आपको वीडियो तना क्लियर नहीं आ रहा लेकिन फिर भी मैं आपके पार जाना चाहता हूं आज तो आप दुखी होंगे प्रियंका गांदी ने जिस विशे पर ताली बजा दी चैनल जी न सबसे पहले तो उधित राज मेरा अगर सबसे पहले मेरा अगर यह है कि तीन लोगों से कई बार आपस में बात्चीत कराया और मैं चोटा बैठा देख रहा हूं इतने देर से चलो इतने देर से सही जब आपको बलवाना नहीं होता तो ना बुलाय करे चलिए आपके प्रस जबाब देता हूं आपको जो चन्नी जी ने कहा ओ अरविंट कजरिवाल जी के तरह भी सारा था अरविंट कजरिवाल जी ने दो तीन दिर पहले ही कहा था कि हिंदू यहां पर असुरचित महसूस करता है तो डेवेट उस पर होना चाहिए चन्नी जी ने जो कहा कि यहां प होगों को अपना प्रचार के लिए हैं अमरी का तो यहां से पहले लोग किकट कटा के पहुंच जाते हैं इस समय अर्विंज के जरिवाल जी ने अपनाया था इस बात इसको चन्नी जी ने कहा था दूसरी बाते हैं कि बीजेपी ने कहा था कि दलित मुख्यमंत्री होना चाहिए तो पर सिक्कों में दलित कहा होता है उदित जी सिक्कों में दलित कहा होता है गुरू ने जब पंच ब ट्राइब होटे रिजर वेशन होता है रिजर्ट इते हैं पर गूरू ने जब पंत को सब्स्तूरा आप नहीं होंगी तो इन्शानों ने बढ़ यह ला अंगर्यु की बात कर रहा हूं आप करते हैं बाई यह जाती तो है यह पर मज़े भी मतलब सिक्कों को भी जाती है आप क्या रहे हैं जाती में बाटता जाते हैं जात होती नहीं है कुछ ए देश का प्रवक्ता हुँ और देश का ही परवक्ता रहना चाहता हूं मैं भामा भार्ति की बात करता हूँ हिंदू को तो जात में बार दिया हिंदू को सैनी मौर्या जाट ब्रह्मन घूजर और कुछ बचाए दलित ओबी सी शेडूल ट्राइप सब में तो बार दिया अब सिखों को भी इसी जात में साथ यह कॉंग्रेस पार्टी आप मुझे ब जाती नहीं है तो क्या है भाई दूसरी 32 परसंट दलित का यहां पर सरवे सेंसस में जाती नहीं है तो क्या है भाई बीजेपी ने पहले कहा था कि दलित मुख्यमंतरी बनाएंगे आप से सवाल पूछाओं जब गुरू ने पंत को बनाया तो क्या जाए भाई आप ठोड़ो यार आप जो सच्चाई धरातल के उससे बात करो ठीक है आज चुनाव हो रहा है ठीक है सुदान चुत्रवेदी बीजेपी के सांसात सुदान चुत्रवेदी जब आप देना चाहते हैं वो कुछ कहना चाहते हैं जो बात उधित राज जी कह रहे हैं उधित राज जी तो ने मिर्टा से कह देना चाहता हूं दोक्टर अम्बेटकर ने जो समिधान बनाया था उसमें सिकh SC नहीं थे ये बाद में नहरु जी ने अपने समझ में यूज करवाया और आप मेरी जानकारी करना और आपको सहाएं बहुत दूमत को मानने वाले हैं उसमानता की बात करते उसमें SC नहीं होते ये बीटी जो समिधान मराया, क्या उसमें सिख कैस्टी थे? नहीं थे. दॉट्टर अंबेट करके बनाए समिधान का अफ्पान हुआ. ये नहरू के जमाने में एड हुए. और बॉद्धो कैस्टी में एड किया विश्राच पतार सिंगी नहीं सुननबे में. तो जो समानता के अंदोलन से, उसमें भी जातिकत विखंडन पैदा कनने का इस गंभीर मामना है. उसमें आप वरिष्ट वेक्टी हैं. आप आई रस ओफिसर रहें, आप दंबे दलिक चिल्टक रहें. ये देश, ये राजी से उपर उठने की बात है. इसलिए जब आप सिक्ष में दलिक्ष में दलि पैदर के थे एक शाइद मासिक के थे नहीं उन्होंने न खेतर बात किया था न जाती बात किया था मगराज पन्याबी वर्सेज यूपी आज दनिवर्सेश तुमाइंट जिए जाकर रहें इस तिक दर्द के अंदर आप नहीं कोई गड़ने जाकर आप देख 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 सुधानसु जी को लगता है मैं पॉलेटिकल साइंस का स्टुडेंट वा हो सकता है इसके वो जैसे पकड़ाने में आ गए हूं उन्नीस सो पचास में जो प्रिसिजेंशियल आओर आयर निकला हुआ था कि जो सिख सिरूकास्ट है उन्हें अर्रिजर्वेशन का लाब देना चाहिए उसमें बाबा साफ डाक्टर अम्यतकर की सहमती थी तो सम्मधान ये वाल्व होता है बहुत सारे चीजें सम्मधान में नहीं थी हिंदू कोड विल नहीं पास हो पाया था बाबा साथ के बाद में पास हुआ तो क्या बाते करते हैं बच्पना जैसे सम्मिधान इवालब करता है डबलफ होता है चिंज़ज होते रहते क्या बच्चों की बात करते हो रहे आप बच्चों भी बात कर रहे हैं पॉलिटिक्स की बात करें इसलिए पॉलिटिक्स में जात को बढ़ता जाते हैं पॉलिटिक्स की वज़ा से हमने करा और पॉलिटिक्स में ऐसा होता है तो पॉलिटिक्स की वज़ा से ही पंजाब में रहके यूपी और बिहार के भाईयों को गाली दी गई पॉलिटिक्स की वज़ा से ही ना ये बात तो सपस्ट हो जाती है ना आपने तो खुद एक सब करी नहीं दी गई है ये अर्विन के जरिवाल जी पैसा दे के ढोडो करके लोगों को लेकर के आते हैं प्रचार करने उनको बंद किया जाना चाहिए ये सब लोब लालज दे कर के वहां से आते हैं कि जरिवाल जी इतना जूटे ब्यक्ति हैं कि कहते हैं कि चार दिन में 21 लाख मिसकाल आए अगर 15 सेकंड की दर से एक मिसकाल का टाइम काल्कुलेट किया जाए तो 22-23 जार से नहीं होता ये सब्सक्राइब का आपकी बात रखती है तो लेकिन उस पर जर्राइल लेते हैं संजीव जाकी यहां जूटा ब्यक्ति इतना जूटा ब्यक्ति चन्नी जी ने उनकी लिए कहा था कि ऐसे जो भाड़े पर लाए जा रहे तो केजरिवाल को डारेक्टली बोलते ना यूप जी बहुत गंबीर आरोप लगा रहे हैं मुझे लगता है ये भी अपमान है बिहार उत्तर प्रदेश के लोगों के बिहार बिहार उत्तर प्रदेश को लोग भी खाओ नहीं है और बिए पंजाब में अदरिवाल लोग लेकर नहीं आये पंजाब के बिकास में पंजाब के परकाइप्या इंकम पनाने बहुत बरा युगदार बाईचारे के साफ़ यहाँ लोग रहे हैं यहाँ किसी तरह का feeling नहीं है कि पिहर औरुपिक लोग जोई पंजाब को सबका सागत करती है पंजाबियत सबका पसंद करती है अगर आप नफरत की भी जिहाब हो रहें अपकी पंजाब की जमीन किसक गई है आपकी आपकी लूट एक्सपोज हो गई है आपने जो पंजाब को बरबाद किया आप पंजाब बदलाव के लिए तेयार है तो अपनी प्रदेश के लोग बिकाव नहीं है इस तरह की हलकी बात ना करें जिया बारे आप सुन लिजी मेरे मैं भी उपी बिहार का हूँ तो आपको भी तो गाली पर इल्गी का विए तो आपको भी पर नहीं तो बी चुड़े नहीं अरे आप रोई तो नहीं थे आप जाकर अरे आप सुन तो लीजिए भाई इसने मुझे बेलकुल दुख नहीं हुगा मुझे खुशी हुई कि चन्नी जी ने जो लोगों को पैसा देट विटर पर आपके आपके ट्विटर पर इस समय हमें मैं आपको बोलने देरा उदित रा जब यह बात बोली गई कुछ भी का सकता कोई नुसेंस हो गया यह तो मतलब है कि यह तो वार्टसफ इनवस्टी टीटर में कोई कुछ लिख दे अलग बात है लेकिन भाई अच्छा सुदान सूत्रवेदी जी का मैं बड़ा इज़त करता हूं हीज़ इंटलक्शली वेरी साउंड परसे और हीज़ एन इंटलक्शल आइज़ जस्वांट वान पॉस्टन इस देट वाटाइब तो दप्रामी जाप में की अचीफ मिनिस्टर अप्रजेक्टिंग अचीफ मिनिस्टर इन पंजाब क्या हुआ दली प्रेम खतम हो गया है क अब वन जूटे मोदी जी नंबर दो एक जरीवाल जी जचा सब जूटे लग रहे हैं आपकी पुरानी पाटी है यह बीजेपी और सब आपको जूटे ही नजर आ रहे हैं समय केजरीवाल और सच्चा कौन दिख रहा है अच्छा कौन दिख रहा है एक जेकर सुदान्शु मेरी एक कोई गलत कहीं भी असत्ते काम किया हूं असत्ते बोला हूं असत्त कोई इंक्वारी मेरी कर सकते अरे कोई आपकी क्यों करेगा आपकी इंक्वारी क्यों करेगा आपकी इंक्वारी की तो बात ही नहीं है बात यह है कि आप कह रहे हैं कि कॉंग्रेस के लोग सच्च है यह वक्तका हैरे भी है साट्र साल लगा बीजेपी को अशन सानल में दिपट जाएंगे कान मदेनी कि नियुक्त कि निफटन गया दो या looking कि पाटी तुर कि ने थी नियुक है घी स्बक्राइँ में दो चार सालमें ज़्य से आएगी और दो बारा लाट के नहीं है दो दो साल आएगी ऑने वाले दस साल में हम दो हेब 132 तक भी और की अभी तो बोलां को हो सां तक प्नेने तक नहीं है या आएगी का ठीक है कही आएन पर कि अपने चुछ जी ने बात बोल दी विजय सापला जी का नाम दे लिया जाते हैं पंजाब भार्टी इंता पाटी के अज्यक्ष दनिस तमाज से आते हैं और आपकी पाटी का जैक कौन है जो गाहे वगाहे चन्मी जी का जहां तहां अपमान करते रहते हैं और यह बात जग जाही ने किसी से छुपी नहीं है हाँ दूसरी बात जी उन्होंने केजरीवाल जी की बात कही तो मैं एक बात कहना चाहता हूं मेरी वेक्टिकत जानकारी के नुसार केजरीवाल जी भी आईरस ओफिसर थे और उधित राज जी उनसे कहीं बहतर और सक्षम आ कि केजरीवाल जी को बढ़ा इसलिए गया था की बीजेप्यों तुरह कमजोर की जा सके तो आज जो केजरीवाल जी है वो आपे का बनाया हुआ ंपे के लिए भस्मा तुरुप बनके खड़े हुए हैं तो आप अपने ही भस्मा तुरुप के लिए ऐसी भाच्वा जा नह मैं आप उद्धी भी मुस्कुराकर मुस्कुराकर एक्सेप्ट कर रहे कि अब जो हो गया वो हो गया आगे बढ़िए ने मैं जबाब दोना चाहरा हूं जबाब दो मैं जो अन्हाजारे के नच्रत में हुआ था यह सुधासुजी सही बात कर रहे हैं कि ट्रेक्ट रिकार्ड इंकम टेक्स का निकाल लीजिए मेरा कोई काम नहीं किया है इस तरह का ड्रामा करना वो फाइले सब बोलती है डिस्पोजल के सिट का बोलता है ट्रैक्स को कितना पकड़ाया बोलता है कोई काम नहीं किया यही एंजुजी चलाते थे यह तो कहते हैं न कि बिल्ली के भाग से सिखा टूट गया यह तो बिच्व हिंदु परिसद बीजेपी आरसस और कोईला घुटाला जी टू एस्पक्ट्रम सम्मिला करके सुधासु तर्वेदी जी ने मदद कर दिया राम ल उटे कुछ नहीं थे और बस कहते हैं कि चांस वेक्टर लग फैक्टर वाकी दीम में बीजेपी के यह आप इनके बसका था कि राम निना में घृट को यह दिनों तो कह नाकि खना खिलाना क्राउड देना आधि में इनके बसका था इनके बसकाए ता सवका नहीं था यह हमा आप दोनों एक दूसरे के पूल पट्टी खोल रहे हैं संजीव जा इस पर जरूर कुछ कहना चाहेंगे सुधान्शु जी कह रहे हैं कि कॉंग्रेस के लिए बस पास उड़ते हैं आप कह रहे हैं कि इन्हों नहीं खड़ा कर दिया इंट्रस्टिंग है यह अपने आप में च पंजाब के अंदर उन वोटर को जरूर गुस्सा आएगा अब देखिए अब आप दोनों प्रबक्ता हैं कि शुधानसो जी बरिश्ट प्रबक्ता हैं इंटेलेक्शुल है और मैं हमका सम्मान करता हूँ आपने सुधानसो जी को भी सुना और अपने ओधित जी को भी सुन और सुदामसु जी कह रहा है कि कॉंग्रेस ने बढ़ाया और उदित जी कह रहा है नहीं बीजेपी ने बढ़ाया तो एक बात आप समझेए कि जो अब ही उदित जी कह रहे थे कि वो NGO चला रहे थे में उतलब यह है कि एक व्यक्ति IIT और IRS की नौकरी छोड़ करके देश बाल किस टीम के लोग है आपके टीम के या आपके टीम के है अर्विंद के जिरिवाल इस देश की निर्मान का फंड लिया है और जो दिल्ली में उन्होंने दिल्ली मॉडल इजाद किया उससे राश्ट मजूद हो जाए बहुत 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 शुक्रिया बहुत बहुत बह मैं माफी चाहता हूँ आखिर में आपके बाद आश्पीत नहीं आ पाऊंगा लेकिन फिलाल आरपार को यहीं क्लोस करते हैं लेकिन आज की चर्चा का निश्कर चाहिए कि वोट के नाम पर हमने देखा कई बार जातियों में बाड़ते हुए लेकिन प्रदेशों में बाड़ बार है लेकिन ये देश के लिए भारत वर्ष के लिए सही नहीं है नमस्कार